नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया नियूस पर मैं हूँ आपके साथ स्पाते सेंग मध्यप्रदेश कॉंग्रेस ने ग्वालियर चंबल शेत्र को टार्गेट कर लिया है पाजी विधानसभा चुनाव 2023 में भी 2018 जैसे कृतिमान को कायम रखना चाहती है साल 2018 में यहां के आठ जिलों की कुल 34 सीटों में से 26 कॉंग्रेस ने जीदी थी जबकि बीजेपी को साथ और बहुजन समाथ पार्टी को एक सीट मिले थी अब कॉंग्रेस ने 2023 में फिर से पूर्ण बहुमत में सरकार बनाने के लिए ग्वालियर चंबल पर ही फोकस कर लिया ह यही कारण है कि केंद्री हाई कमान ने श्रेफ भाटिया को मधिप्रदेश में कॉंग्रेस सहा प्रभारी और ग्वालियर चंबल का प्रभारी बना कर भेजा है बात्या यह बाखु भी जान चुके हैं कि अगर कॉंग्रेस में शामिल हो जाए जोतर आदित्य सिंद्या विधायकों पर हमलावर दिख रहे हैं हाल ही में उनका बयान आया जिसमें शिव भाटिया ने कहा कि जोतर आदित्य सिंद्या पचास साल तक चुनाव नहीं जीत पाएंगे चाहें कुछ कर ले उन्होंने कहा कि बीजेपी में उनकी जो इस्तिती हुई है वह तो वही जानत हैं आपको बता दें कि 22 एप्रिल 2023 को ही कॉंग्रस के राष्टिय सच्चिव शिव भाटिया को कॉंग्रस हाई कमान ने मद्यप्रदेश को सहाप्रह भारी बनाया उन्हें मुख्य रूप से ग्वालियर चंबल के चुनाव के प्रबंदन की कमान सुपी गई वे ग्वालिय 12 जून 2023 को शिव भाटिया ने जोत्र आदिप्त्य सिंध्या को चिंदी चोर महराज कहकर संसनी मचा रखी थी भाटिया ने सिंध्या समर्थक विधायक मंत्रियों को जै चंद और मीर जफर बताया था उन्होंने कहा था कि आज समय आ गया है कि उन जै चंदों और मीर जफर को सबक सिखाने का राजनेतिक हत्या करनी है इस चुनाव में उनकी कबर खोद दो ताकि भूल जाएं कि राजनीती क्या होती है भाटिया यहीं नहीं रुके थे उन्होंने केंद्री मंत्री जोतिर आदित्य सिंध्या पर कटाक्ष करते हुए कहा था कि सरकार के रुपए खर् साथ ही कहा था कि अगर महराज कहलाता है तो कैसा महराज चिंद्री चोर महराज नहीं होते शुप भाटिया ने एक बार कहा था कि सिंध्या जैसे लोगों ने कॉंग्रेस को अपने पैरों के तले दबा रखा था उन्होंने कॉंग्रेसियों को कभी ऊपर नहीं आने दिया जिस दिन से वे बीजेपी में गए हमारी ही कारे करताओं ने ये 57 नियर्स बाद गुवालियर के मेयर का चुनाव जीत लिया, मुरैना में भी कॉंग्रेस ने मेयर चुनाव जीता, जहां कॉंग्रेस ने 11 कॉर्परेटर थे और उनके जाने के बाद 26 हो गए, ऐसे में सिंध्या पर लगातार हमलावर होना और साफ़तोर पर सिंध्या को टारगेट करते हुए पार्टी का मनोबल बढ़ाना और ये बताना कि सिंध्या गए है, इसका मतलब यह है कि आप साफ तोर पर पार्टी किस तरीके से उभरी है और आप पार्टी के कारिकर्टा के तौर पर लगे रही है और पार्टी के नईया पार लगाते रही है ऐसे में इस पर आपकी क्या राय है इसका कितना असर चुनापर पड़ेगा क्या सिंध्या के दियान देना क्या यह कॉंग्रेस के लिए मोटिवेशन का काम करेगा तमाम अब देट के लिए हमारे साथ बने रहें देखते रहें इंडिया नियुज दानुराद